गुड मॉनिंग एवरिबड़ी आज के क्लास में हम बात करेंगे क्लास नाइन्थ पोलिनोमियल्स ठीक है जिसमें हमारा जो एक्सरसाइज है वो आपका 2.5 है एंसे आटी मैट्स के बारे में बात करेंगे ठीक है और यह एक्सरसाइज 2.5 से पहले भी 2.1 2.2 है ठीक है आप जाए उसको देख सकते हैं पहले आप एक्सरसाइज 2.5 को आप ध्यान से देखें क्या है यह कुछ आइडेंटीटीज के बारे में हमने बताया और वह क्या क्या था था पयरा एडेंटीटीटीज है कि A प्लस B का होल सफैर अगर तेखें तो यह होता है एह एसकायर प्लस 2AB प्लस B आस्पायर होता है A plus B का all square A plus B का all square होता है A square plus 2AB plus B square फिर A minus B का all square होता है A square minus 2AB plus B square होता है ठीक है आप ये इसको 8 class में पड़े फिर A plus B और A minus B equal to होता है A square minus B square ठीक है फिर होता है X plus A और X plus B तो यह होता है x square plus a plus b x plus a b होता है क्या क्या होता है x plus a x plus a और x plus b तो x square plus a plus b x plus a b यह कुछ identities है इसके अलावा और भी बहुत सारे identities है जब जोरत पड़ेगा तो हम बारी बारी साब को बताते जाएंगे इस identities को हमने derive भी किया है ठीक है आप playlist में जाएए वहाँ पे algebraic identities नाम के एक topic होगा आप उसको खोलिएगा उस वीडियो को देखेगा आपको वहाँ पे detail से मिल जाएगा ठीक है देखें questions क्या है Use suitable identities to find the following products Use suitable identities to find the following products इसमें एक identities use करना अब कौस identities use करना यह आपको देखने से पता चलेगा ठीक है देखो तो यहाँ पे x प्लस a और x प्लस b है देखो x प्लस a और x प्लस b लगता है यह कुछ उसी टाप कर दिख रहा है क्या x प्लस 4 और x प्लस 10 देखो तो x प्लस a और x प्लस b यह कैसा दिख रहा है यह आपको कैसा दिख रहा है X, और ये क्या दिख रहा है? A, और ये X, और ये क्या दिख रहा है? B, देखो, उसी तरह से, अब बीच में क्या? Plus है, मतब X plus A और X plus B का आइडेंटिटीज में दिख रहा है, तो X plus B और X plus A into X plus B, तो क्या होता है? X square plus A plus B X plus A B होता है, तो इसको कितना लिख सकते हैं? बोलो, इसको अंगल लिख सकते हैं, पहले क्या है? X square, तो X square हो गया, फिर क्या है? बोलो, Plus A plus B, तो A के जगा पर 4 और B के जगा पर कितना 10? तो 4 plus 10, और फिर क्या है? X है, देखें, X है, तो X के जगा पर XC है, पलस A B तो A के जगा पर 4 है और B के जगा पर कितना 10 है तो इसको solve करेंगे तो का X square पलस 10 और 4 कितना हो जाएगा 14X पलस 410 जार 14 तो यह आपका answer हो गया ठीक है बहुत अचान था अब इसका second question देखें यह X plus A A माइनस 10 है अब यहाँ पर जो देखो यह funktion को देखो X X X x ठीक है यहाँ पर a के जगा पर A भाट है यहाँ B के जगा पर कितना मा इन जाएगा तो पहले इसको ऐसे convert करो podemos प्लस में इसका सकते हैं इसको रहने दो, इसको ऐसे ही रखो, X प्लस एक ही रहने दो, और इसको कितना लिख सकते, इसको लिख सकते, X प्लस फिर इधर माइनस 10, देपर इसको ऐसे लिख सकते, ध्यान से लिख सकते, हमने क्या किया, इसको तो X इज रखने दिया, X प्लस एक, और इसको क्या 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 यह x यह plus कर दिया, क्यों हो क्योंकि formula में plus आ इसलिए और इसको bracket को minus में कर दें, तो देखे plus minus फिर वही चीज़ आएगा, ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा, आप देखो formula पे set करो, क्या है, x square, तो x के जगा पे तो x के जगा पे x ही है, तो x square हो क्या, plus a plus bx, तो a के जगा पे देखो, a के जगा पे कितना, 8 है, 8, plus, अब b, तो b के जगा पे कितना, minus 10 है, ठीक है, और फिर बाहर में कितना है, x है, x के जगा पे तो x है, plus a b, तो a के जगा पे, a b, तो a के जगा पे 8 है, और b के जगा पे minus 10 है, ठीक है, तो यह कितना हो जागा, देखो, यह x square YouTube क्यांतरणाना पहल privat है कि माईनिकशल के ना रहा है यह गालते जोते यह संस्काइर भी ऐस लाए जो चाहिए सब्सक्राइबные सब्सक्राइब फिर वाइस्पार मैनस 3 बाइटो वाइस्पार प्लस 3 बाइटो फिर वाइस्पार मैनस 7 यहां पर देख रहे हैं गैंस इस चीज को देखो आप की असे में बी से में लेगन क्या एक में पूरा एक जगा पे तो हो जाएगा य स्कौर का स्वाइर हो जाएगा एक स्वाइर दो माइनस बी तो takya कितना कर वी है 파्ड बाइन्स फॉर्य और ये हो आजै कि अंधर तो फर्फवर्स सेम है, लाश्वर्स सेम है, एक बसे से सीट पलस है, फिर माईनस, यहाँ भी माईनस पलस, ठीक है? आगे पीछर आने से कोई मतलब नहीं, फॉर्मुला यहीं होगा, AX-V, तो A plus B, A plus B, A plus B, A plus B, A plus B into A minus B, Is equal to AX-V, तो A के जगा पर ते फिरी का स्वार होग या और एक्सस करती है आपका अंसर हो गया नाइदा फॉल्विंग प्रॉडट्स विदाउट मुल्टिप्लाइं डिरेक्टली देखे इसको क्या करना है चुकि आप नाइन्ट स्टेंडर्ड के हैं आप तो बच्चा नहीं है कि इसको डिरेक्ट मुल्टिप्लाइं कर देगा मतल़ इसको जो करना है ओ बीना मल्टिप्लाइं कि डिरेक्ली मुल्टिप्लाइं नहीं करना तो तो कहीं न कहीं यह सब यूद्टिटीटीज है उसको यूज कर के सौंब करना कोई ना कोई तो इंटो साओ एप्लांए होगा तो देखते इसमें हो 113 को क्या लिख सकते हैं spoلي 100 से बनेसे 117 को मतलए कही न कहीं यह हो आरह है मतलग कही न कहीं यह आरहा है परोद से परीएप संसेल होगा एकोण सीज़कों इस चीज और ऑं से प्राइग को यह जञए आखुण यह होघे T A plus B X, तो A के जगह पर 3 है, और B के जगह पर 7 है, तो 3 plus 7, और फिर X, तो X के जगह पर केतना है? 100, फिर plus क्या है? टो A के जगह पर केतना है? 3 और B के जगह पर 7, तो यह हो जाएगा 100, जरो, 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 जरो हो जाएगा? 10 और उदर 100 तो उके तम जाएगा 1000 हो जाएगा प्लस 730 21 ठीक है अब आइड करो यह हो जाएगा 12011 यह आपको खुद बनाना है और कैसे बनाईएगा तो इसको किजेगा 90 प्लस 5 और इसको 90 प्लस 6 करके बनाना है एकड़ सेम तरिया दिया यह 104 इंटु 96 है 104 इंटु 96 है अब यह भी इसको भी डारेक्ट मल्टिप्लाइ नहीं करना है तो कही ना कहीं यह कुछ कोई ना कोई तो आइडेंटिटीज में सेट होगा देखो कैसे सेट करेंगे क्या 104 को 100 प्लस 4 लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं 104 को 104 को किता लिख सकते हैं 100 प्लस 4 तो आप देखो यह एक एड़निटीज में सेट हो रहा है कौल साएडेंटिज में सेट हो रहा है यह फर्स्टिक यह सकनल सेमन है बीछ में पर फि्लस यह पर मानेस सींग सेमन आ है इह संह यह सेमन से तो पुरंसा चिक्वर पर नहीं कहिंते तो हंडे कर रहे माशा यह क्या है वह क्याद कर शर्द का स्वार मानेस में हो जाएगा तो 16 हो गया, तो 16 माइनस करेंगे, तो 4 हो गया, अधर 9 में 1, तो 8 हो गया, और ये 9 गया, तो 9984 अंसर हो गया, ठीक है, तो चलिए वीडियो को पॉस्ट कीजे, और इसको लिख लिजे, और भी इस तरह का आप अगर लेटिस्ट वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप इस चै जह हैं, जह हैं जह हैं